प्यारे बच्चों, A K SAH Study में आप लोग का स्वागत है। मैं RM Javed प्रयागराज से। और आप लोग कैसे हैं? मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। आज हम लोग जो है लोकपाल तथा लोकायुक्त से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे। देखेंगे जो है लोकपाल जो है बहुत चर्चा है, लोकपाल की बात आती है, लोकायुक्त की बात आती है तो अन्ना हजारे जरूर याद आते हैं, और केजरीवाल, किरण बेदी, प्रशांत भूषण। तो देखेंगे इस तरह देखेंगे लोकपाल जो है 2011 में जो है बहुत चर्चा का विषय बना रहा है, 11-12 में। और देखेंगे भारत, भारत सरकार के द्वारा, कांग्रेस सरकार के द्वारा, मनमोहन सिंह के द्वारा जो है 2013 में जो है लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम का निर्माण किया गया। तो देखेंगे लोकपाल होता क्या है, पहले इसको हम लोग जानेंगे तब कुछ क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है और यहाँ से पक्का एग्जाम में प्रश्न बनता है। जब लोकपाल लोकायुक्त से क्वेश्चन उठाया जाएगा तो इससे इतर जो है प्रश्न नहीं आएगा, यहीं से आप लोग का प्रश्न आप लोग का एग्जाम में फंस जाएगा। तो थोड़ा सा इस चर्चा कर लिया जाए कि ये लोकपाल होता क्या है, लोकायुक्त किसे कहा जाता है। देखेंगे आप लोग लोकपाल लोकायुक्त, लोकपाल का मतलब होता है, पहले ये ध्यान रखेंगे लोकपाल होता क्या है। लोकपाल का मतलब हम लोग समझेंगे। लोकपाल का मतलब होता है जब राजनीति, लोकपाल इसको अंग्रेजी में जो है ओम्बड्समैन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ओम्बड्समैन कहा जाता है। लोकपाल का मतलब होता है कि जब राजनीति और प्रशासन में जब भ्रष्टाचार ज्यादा हो जाता है तो लोकपाल का गठन किया जाता है। और राज्यों में देखेंगे जब राजनीति और प्रशासन में राज्यों में जो है भ्रष्टाचार हो जाता है तो लोकपाल के जगह जो है उसके स्थान पे जो है लोकायुक्त का नियुक्त किया जाता है, लोकायुक्त। तो राज्यों में जो राजनीति और प्रशासन में जो भ्रष्टाचार होता है उसकी जांच पड़ताल लोकायुक्त करता है, और केंद्र से संबंधित जो भ्रष्टाचार होता है राजनीति और प्रशासन में उसकी जांच जो है लोकपाल करता है, ओम्बड्समैन करता है। ये ध्यान रखना आप लोग। तो पहली बात, लोकपाल केंद्र में होता है, लोकायुक्त राज्य में होता है। लोकपाल की नियुक्ति जो है केंद्र के द्वारा जो है लोकपाल अधिनियम जो बनाया गया उसके धारा 4(1 के तहत जो है कुछ लोग एक कमेटी बनाई जाती है, उस कमेटी के सिफारिश पे जो है लोकपाल की नियुक्ति किया जाता है। अब उस कमेटी के सिफारिश में जो लोकपाल की सिफारिश करता है उसमें प्रधानमंत्री होते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष होता है, विपक्ष पार्टी का जो है विपक्ष पार्टी का जो है अध्यक्ष होता है, विपक्ष पार्टी का जो है विपक्ष पार्टी का जो नेता है उसको रखा जाता है लोकसभा में जो विपक्ष पार्टी का नेता है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का <clears throat> मुख्य न्यायाधीश होता है या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नियुक्त किसी न्यायाधीश को रखा जाता है। और देखेंगे जो है इनमें से चार जो बताया हूँ इस इनके सिफारिश पे जो है एक विधि विशेषज्ञ के रूप में राष्ट्रपति नियुक्त करता है। तो पांच लोगों के सिफारिश पे जो है, ठीक है, भारत का राष्ट्रपति जो है केंद्र में लोका, लोकपाल की नियुक्ति करता है। उसी तरह देखेंगे राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति जो है लोकायुक्त की नियुक्ति में, लोकायुक्त की नियुक्ति जो है, नियुक्ति के लिए एक समय एक कमेटी बनाई जाती है और उसी के सिफारिश पर राज्यों में लोकायुक्त का गठन किया जाता है। इस कमेटी में कौन-कौन से लोग होते हैं? मुख्यमंत्री होते हैं और विधानसभा का अध्यक्ष होता है और विधानसभा में विपक्ष पार्टी का नेता होता है। उसके बाद देखेंगे जो है हाई कोर्ट का जो है मुख्य न्यायाधीश और उसके बाद जो है मुख्य न्यायाधीश, उसके बाद जो एक विधि विशेषज्ञ के रूप में राज्यपाल नियुक्त करता है और इनके कमेटी के सिफारिश पे जो है राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति किया जाता है। तो ध्यान रखना आप लोग जो है लोकपाल लोकायुक्त। अब प्रश्न बनता है कि लोकपाल सबसे पहले कहाँ लागू किया गया? तो विश्व में ध्यान रखना आप लोग जो है विश्व में सबसे पहले लोकपाल का जो है निर्माण किस देश में किया गया? देखेंगे जो है हिंदी में हम लोग लोकपाल बोलते हैं, ओम्बड्समैन बोलते हैं, लेकिन इसको अंग्रेजी में ओम्बड्समैन कहा जाता है। और विश्व में सबसे पहले लोकपाल ओम्बड्समैन का नियुक्ति करने वाला व्यक्ति है, संस्था बन, लोकपाल संस्था बनाने वाला कोई देश है तो आपका स्वीडन है। क्या बताएंगे? स्वीडन, ये ध्यान रखना। तो स्वीडन में सबसे पहले जो है लोकपाल का गठन किया गया था। कब किया गया था? प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि विश्व में सबसे पहले लोकपाल का गठन, लोकपाल संस्था का निर्माण किस देश में किया गया? तो स्वीडन में किया गया। ये भी प्रश्न आता है कि लोकपाल जो है स्वीडन में कब लागू किया गया? तो बताएंगे 1809 में जो है स्वीडन में लोकपाल का निर्माण किया गया। अब प्रश्न बनता है कि भारत में जो है लोकायुक्त की मांग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया? तो भारत में देखेंगे लोकायुक्त की मांग जो है सबसे पहले 1956 में जो है लक्ष्मीमल सिंघवी के द्वारा किया गया। इन्होंने संसद में कहा, मांग उठाया कि भारत में राजनीति और प्रशासन में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार हो गया है, इसलिए एक लोकपाल और राज्यों में लोकायुक्त एक संस्था होनी चाहिए। लेकिन उनके बातों को अनदेखा कर दिया गया। जवाहरलाल नेहरू कहे कि ऐसे अभी कोई ज़रूरत नहीं है लोकपाल लोकायुक्त संस्था का निर्माण करना। लेकिन ये प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत में सबसे पहले जो है लोकपाल लोकायुक्त की मांग जो है किस किसके द्वारा किया गया? तो लक्ष्मीकांत लक्ष्मीमल सिंघवी के द्वारा किया गया। और किस सन में मांग किया गया था? तो 1956 में ही किया गया। उसके बाद देखेंगे भी भारत में मांग होता रहा कि लोकपाल को जो है लोकपाल की नियुक्ति किया जाए, राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति किया जाए। तो देखेंगे उन्नीस सौ छियासठ में, देखेंगे 1966 में, 1966 में जो है प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया जाता है। और प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष जो है मोरारजी देसाई को बनाया जाता है। तो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने मांग किया, प्रशासनिक प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने कहा कि भारत में जब अब आवश्यकता है, अब भारत में एक लोकपाल की नियुक्ति किया जाए। तो उसने जो है लोकपाल और लोकायुक्त की सिफारिश किया था। और देखेंगे आप लोग जो है और लो प्रथम प्रशासनिक प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष जो है उन्नीस सौ छियासठ में मोरारजी देसाई थे, लेकिन कुछ समय बाद उनको हटा दिया गया। तब हनुमंथैया हनुमंथैया को प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। तो इस तरह देखेंगे भारत में जो है लोकपाल लोकपाल की सिफारिश सबसे पहले जो है प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा किया गया था। और इसी सिफारिश के आधार पे देखेंगे भारत में जो है सबसे पहले जो है 1968 में 1968 में जो है लोकपाल विधेयक लाया गया, लेकिन पारित नहीं हो पाया। उसके बाद देखेंगे इंदिरा गांधी के द्वारा भी लाया गया लोकपाल अधिनियम लाया गया, अटल बिहारी वाजपेयी के भी द्वारा लाया गया और राजीव गांधी के द्वारा भी लाया गया। मतलब बहुत से प्रधानमंत्री हुए लोकपाल जो है अधिनियम लाया गया, लेकिन संसद में पारित नहीं हो पाया। कहीं ना कहीं कुछ वजह को, किसी वजह को वजह से उसको रोक दिया जा रहा था। तो इस तरह देखेंगे आप लोग जो है दो दो हज़ार ग्यारह में, दो हज़ार ग्यारह में देखेंगे जो है अन्ना हजारे जो है भारत में भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए एक मजबूत लोकपाल की मांग की है। तो देखेंगे अन्ना हजारे देखेंगे 2011 में जो है आ, दिल्ली के जंतर मंतर पे जो है 12 दिन तक अनशन रखे रहे। उनके सपोर्ट में के, केजरीवाल, किरण बेदी, प्रशांत भूषण और भी बहुत से जो है समाज सेवा से जुड़े हुए लोग जुड़े हुए थे और भारत में एक मजबूत लोकपाल की मांग की सिफारिश की है। उसके बाद देखेंगे दो उन्नीस सौ अंठानवे तक देखा जाए, सॉरी दो हज़ार आठ, दो हज़ार आठ दस तक देखा जाए भारत में लगभग जो है 10 बार जो है लोकपाल विधेयक संसद में लाया गया था, लेकिन पारित नहीं हो पाया। तब जाकर देखेंगे जो है 2011 में, 2013 में देखेंगे जो है अन्ना हजारे के आंदोलन की वजह से भारत में एक मजबूत लोकपाल कानून बनाया गया और 2013 में जाकर जो है लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम 2013 का निर्माण किया गया। जाकर ग्यारहवीं बार जब विधेयक लाया गया लोकपाल विधेयक, तब जाकर भारत में विधेयक पारित हुआ। लेकिन अभी तक देखेंगे केंद्र सरकार जो है लोकपाल की जो है नियुक्ति नहीं कर पाया है। लोक और सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश है, लेकिन अभी तक केंद्र में लोकपाल की नियुक्ति नहीं किया गया है, क्योंकि लोकपाल की नियुक्ति करने वाली जो कमेटी है उसमें जो है प्रधानमंत्री होता है और प्रधानमंत्री होता है, उसके बाद जो है लोकसभा का अध्यक्ष होता है, विपक्ष लोकसभा का जो है विपक्ष लोकसभा में विपक्ष का नेता होता है और सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होता है और उसके बाद एक विधि विशेषज्ञ के रूप में राष्ट्रपति नियुक्त करता है। इन्हीं के सिफारिश पर लोकपाल की नियुक्ति किया जाता है। तो केंद्र का मानना है कि इस समय जो है विपक्ष का कोई नेता है ही नहीं है, क्योंकि इसमें विपक्ष ही नहीं है, इसलिए लोकपाल को नियुक्त करना मुश्किल है। तो यही तर्क देकर अभी तक केंद्र में लोकपाल की नियुक्ति नहीं किया गया है। तो इस तरह देखेंगे भारत में जो है, और उसके बाद देखेंगे लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम तो लागू कर दिया गया। इस अधिनियम में कहा गया कि साल भर के अंदर जो है, साल भर के अंदर सभी राज्य जो है, राज्यों में प्रसा राजनीति और प्रशासन में जो भ्रष्टाचार है उसको समाप्त करने के लिए लोकायुक्त का गठन करें। वैसे देखा जाए भारत में लोकायुक्त अधिनियम तो सबसे पहले उड़ीसा ने बनाया, ये ध्यान रखना। भारत में सबसे पहले लोकायुक्त अधिनियम का गठन जो है और लोकायुक्त अधिनियम का निर्माण जो है 1970 में उड़ीसा में किया। लेकिन सबसे पहले जो है लोकायुक्त की नियुक्ति पूछ दे किस राज्य में किया गया, तो 1972 में सबसे पहले लोकायुक्त की नियुक्ति जो है महाराष्ट्र में किया गया था।
प्रश्न आ जाए कि भारत में जो है, भारत के किस उत्तर प्रदेश में लोका लोकायुक्त अधिनियम कब बनाया गया? तो उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त अधिनियम जो है 1975 में बनाया गया। और पूछ देगा कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में जो है, उत्तर प्रदेश में जो है लोकायुक्त कौन है? तो वर्तमान में जो है उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त जो है वीरेंद्र सिंह है। और उत्तर प्रदेश में देखेंगे आप लोग जो है लोकायुक्त का कार्यकाल जो है आठ वर्ष होता है, ये ध्यान रखना आप लोग। और सेंटर का जो लोकपाल होता है उसमें जो है एक अध्यक्ष लोकपाल होता है और नौ सदस्य होते हैं, टोटल सॉरी आठ सदस्य होते हैं, टोटल जो है नौ लोग होते हैं। तो केंद्र के लोकपाल में जो है नौ लोग होते हैं, एक लोकपाल होगा, एक अध्यक्ष होगा और आठ सदस्य होंगे, टोटल नौ लोग होते हैं। और देखेंगे इसमें नौ लोगों में जो है फिफ्टी प्रतिशत जो व्यक्ति होंगे वो न्यायिक पद से जुड़े होंगे, न्यायिक मतलब विधि विशेषज्ञ होंगे, क्या कानून के ज्ञाता होंगे, न्यायिक पद होगा। और फिफ्टी प्रतिशत जो लोकपाल में जो लोग होंगे उसमें जो है S C, S T, O B C, Anglo Indian, अल्पसंख्यक और महिला महिलाएं फिफ्टी प्रतिशत होंगी। तो इस तरह देखेंगे केंद्र में जो है लोकपाल, केंद्र में भ्रष्टाचार और राजनीति को समाप्त करने के लिए लोकपाल संस्था का गठन किया जाता है और राज्यों में भ्रष्टाचार का गठन करने के लिए जो है लोकायुक्त का गठन किया जाता है। तो ऐसे देखा जाए भ्रष्टाचार जो है, भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए बहुत से अधिनियम नियम कानून बनाया गया है। आप लोग देखेंगे, आप लोग जो है भारत में देखा जाए तो सीबीआई भी भ्रष्टाचार की जांच पड़ताल करती है, केंद्रीय सतर्कता आयोग बनाया गया है, आईबी है, केंद्र में देखेंगे लोकपाल होता है, राज्यों में लोकायुक्त होता है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के आधार पर समितियां बनाकर भी भ्रष्टाचार की जांच किया जाता है। लेकिन आज तक भारत में जो है, ठीक है, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो पाया। और उन्नीस सौ अंठानवे में देखेंगे भ्रष्टाचार अधिनियम भी बनाया गया है, उसके पहले भी भ्रष्टाचार अधिनियम बहुत से कानून बनाए गए हैं, लेकिन आज तक भारत में भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो पाया। भ्रष्टाचार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। अंग्रेजों के ज़माने में भ्रष्टाचार शुरू हुआ और आज भी जो है भ्रष्टाचार अपने चरम अवस्था पे चल रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि इतनी संस्थाएं भ्रष्टाचार को रोकने के लिए बनाई गई हैं, लेकिन भ्रष्टाचार क्यों नहीं रुक रहा है, ये सोचने वाली बात है। क्योंकि आज देखेंगे भौतिकवादी भौतिकवादी सोच हो गई है, लोगों के अंदर भौतिकवादी सोच हो गई है, लोग महत्वाकांक्षी हो गए हैं। और आज जो है समाज में जो है भौतिकवादी सोच की वजह से देखेंगे जो ईमानदार व्यक्ति हैं, ठीक है, उनको इज्जत सम्मान बहुत कम मिल रहा है। पहले ये था कि जो ईमानदार होते थे, अच्छे छवि के होते, उनको रेस्पेक्ट दिया जाता था और नैतिकवादी शिक्षा देखेंगे स्कूल कॉलेजों में नैतिकवादी शिक्षा दी जा रही थी। लेकिन अब धीरे धीरे हम ओपन कल्चर और वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, जिसके वजह से जो हम लोग का नैतिक पतन ज़्यादा हो गया है। तो इसलिए देखेंगे आज जो ज़्यादा जो भ्रष्टाचारी है, जो घूस ले रहा है, उसको समाज में जो है इज्जत सम्मान दिया जा रहा है, और वही जो ईमानदार व्यक्ति है तो उसको जो है फंसा दिया जा रहा है, उसकी छवि खराब की जा रही है। तो कहना मतलब बहुत से रीजन है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक पारिवारिक, हर तरह के बहुत से सिचुएशन जिसके वजह से लोग जो है भ्रष्टाचार करने के लिए जो है उत्सुक रहते हैं और भ्रष्टाचार करते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि भ्रष्टाचार भारत में बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इसके लिए जो है भारत के लोगों के अंदर जो है नैतिक पतन का भी जो है शुरू, नैतिक पतन, नैतिकता का विकास, नैतिकता का अभाव हो गया है, नैतिकता का जो है पतन हो रहा है, जिसकी वजह से भ्रष्टाचार जो है ज़्यादा ज़्यादा हो रहा है। तो इसके लिए सबसे मेन चीज़ यह है कि स्कूल कॉलेजों में नैतिकवादी शिक्षा दिया जाए, भ्रष्टाचार के लिए जो है सख्त नियम कानून बनाया जाए, और देखेंगे जो है भ्रष्टाचार को कोई घूस देता है उसको भी दंडित किया जाए, जो घूस लेता है उसको भी दंडित किया जाए, और जो है लोकपाल लोकायुक्त को जो है थोड़ा सा और मजबूत किया जाए। देखेंगे भारत में लोकपाल लोकायुक्त कानून तो बनाया गया है, लेकिन इसके दायरे में जो है प्रधानमंत्री को पूरी तरह से नहीं लाया गया है, मुख्यमंत्री को पूरी तरह से नहीं लाया गया है। लोकपाल के दायरे में थोड़ा सा आंशिक रूप से प्रधानमंत्री को लाया गया है, उसके बाद कैबिनेट मंत्रियों को लाया गया, सांसदों को लाया गया, केंद्र के जितने भी बड़े अधिकारी हैं group A, group B, group C D, group, group D के, उन सबको जो है लोकपाल के दायरे में लाया गया है। उसी तरह राज्यों में जो है लोकायुक्त के दायरे में मुख्यमंत्री के आंशिक रूप से मुख्यमंत्री के कार्यों को शामिल किया गया है, और राज्यों के कैबिनेट मंत्री हैं, विधायक हैं, राज्य के जो है group A, group B, group C के जो अधिकारी कर्मचारी हैं, इनको जो है लोकायुक्त के दायरे में लाया गया है। लेकिन देखेंगे जो है लोकपाल लो, लोकायुक्त का जो है दुरुपयोग होता है, जिसकी सरकार राज्य में होती है वह लोकायुक्त का दुरुपयोग करता है। तो कहने का मतलब यह है कि लोकायुक्त निष्पक्ष ढंग से काम नहीं करता है, जिससे राज्यों में जो है भ्रष्टाचार कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। इसीलिए देखेंगे जो 2013 में लोकपाल लोकायुक्त बनाया गया है वह बहुत कमज़ोर लोकपाल है। इसीलिए केजरीवाल कहे थे कि भारत में 2013 में जो लोकपाल लोकायुक्त कानून बनाया गया यह जो है लो दंतविहीन लोकपाल है, बिना दांत का जो है लोकपाल है, मजबूत नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री को जो है इसके दायरे से पूरी तरह से मुक्त कर दिया गया है, थोड़ा सा आंशिक रूप से उनके उनको उनके रखा गया है, दायरे में रखा गया लोकपाल को। उसके बाद देखेंगे आप लोग जो है न्यायपालिका को सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को जो है यदि भी घूस लेते हैं, यदि भ्रष्टाचार में लिप्त रहते हैं, तो लोग न्यायपालिका को भी इसके दायरे में बाहर कर, इसके दायरे से बाहर कर दिया गया। इसीलिए केजरीवाल कहे कि भारत में जो लोकपाल लोकायुक्त कानून बनाया गया है यह दंत विहीन लोकपाल है, बिना दांतों वाला लोकपाल है। तो इस तरह देखेंगे राजनीति राजनीति और प्रशासन में जो भ्रष्टाचार को ख़त्म किया जाता है वो लोकपाल के द्वारा, और राज्यों में भी लोकायुक्त होता है। तो अब देखेंगे जो पूरा लोकपाल लोकायुक्त के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर दिया आप लोग को संक्षिप्त रूप में। अब जो है लोकपाल लोकायुक्त से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो पहला यह है कि पूछ देगा कि विश्व में सर्वप्रथम लोकपाल का गठन किस देश में किया गया, तो आप लोग बताएंगे जो है स्वीडन में किया गया, आप लोग बताएंगे स्वीडन। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है।
प्रश्न आता है कि भारत में सर्वप्रथम लोकपाल की मांग किसके द्वारा की गई? तो भारत में सर्वप्रथम लोकपाल की मांग जो है लक्ष्मी लक्ष्मी मल सिंघवी के द्वारा किया गया। लक्ष्मी मल सिंघवी, लक्ष्मी मल सिंघवी के द्वारा किया गया था 1956 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, क्वेश्चन सॉल्व करिए। प्रश्न आता है, दोनों जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखना। प्रश्न आता है किस आयोग के द्वारा सर्वप्रथम भारत में लोकपाल लोकायुक्त की सिफारिश किया गया? तो आप बताएंगे प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रथम प्रशासनिक प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, प्रथम प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा जो है सबसे पहले लोकपाल लोकायुक्त की सिफारिश किया गया था। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस यहाँ से बार बार एग्जाम में प्रश्न आता है, चाहे IAS का एग्जाम हो, PCS का एग्जाम हो, SSC RAILWAY BANK का एग्जाम हो या पुलिस का एग्जाम हो, ये प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कभी ना कभी किसी एग्जाम में पूछा गया है। बहुत कलेक्ट मेहनत करके कलेक्ट करके जो इसको लिखा हूँ, इसको दो तीन बार पढ़िएगा आप लोग, याद हो जाएगा। और कभी भी लोकपाल लोकायुक्त से कानून क्वेश्चन बनेगा तो मेरे ये जो लिखा हूँ प्रश्न जो है इससे बाहर नहीं आएगा। इस लेक्चर को दो तीन बार सुन लेंगे तो आप लोग को याद हो जाएगा। प्रथम प्रशासनिक आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बताएंगे जो है मोरारजी देसाई थे। कौन थे? मोरारजी देसाई थे। मोरारजी देसाई जो है प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष थे। और देखेंगे जो है भारत में पहली बार गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कोई बना था तो मोरारजी देसाई थे, लेकिन ये कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए। 1979 में इनको जो है इनके खिलाफ इंदिरा गांधी अविश्वास प्रस्ताव ला दी, जिसके वजह से इनको इस्तीफा देना पड़ा था। तो प्रश्न ये भी बनता है कि भारत का वह कौन सा प्रधानमंत्री था जिसको जिसको अविश्वास प्रस्ताव, जिसके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद में पारित होने से पहले ना लाने से पहले ही डर के वजह से नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे दिया था। तो बताएंगे मोरारजी देसाई। ये जनता पार्टी की तरफ से जो है देश के प्रधानमंत्री बनाए थे, देश के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे। और ये 1979 में इनको हटना पड़ा, तीन साल के अंदर ही इनको हटा दिया गया, मतलब इस्तीफा दे दिए। और देखेंगे पहले जो है गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री आपके अटल बिहारी वाजपेयी माने जाते हैं, जिन्होंने पाँच वर्ष तक अपना कार्यकाल पूरा किया था। ये भी ध्यान रखना, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद पूछ देगा किस वर्ष भारत में लोकपाल विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। ये भी क्वेश्चन कई दफा एग्जाम में पूछा गया। तो 1968 में जो है भारत में सबसे पहले लोकपाल लोकायुक्त विधेयक को जो है लोकपाल विधेयक को संसद में लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था। प्रश्न है भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम लोकायुक्त अधिनियम का निर्माण किया गया? तो भारत के जो है उड़ीसा राज्य में, ध्यान रखना उड़ीसा, उड़ीसा राज्य में सबसे पहले जो है लोकायुक्त अधिनियम का निर्माण किया गया। लेकिन लोकायुक्त का लोकायुक्त की नियुक्ति करने वाला प्रथम राज्य है आप लोग का महाराष्ट्र है, जो 1972 में किया था, ये ध्यान रखना। प्रश्न आ जाए भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में लोकायुक्त की नियुक्ति किया गया, तो आप लोग बताएंगे जो है महाराष्ट्र में किया गया। बनाया तो ये था 1970 में, लेकिन लोकायुक्त की नियुक्ति कर नहीं पाए। लोकायुक्त की नियुक्ति करने में जो है महाराष्ट्र नंबर वन था, महाराष्ट्र, याद रखना आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद प्रश्न आ जाए कि उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त अधिनियम कब निर्मित किया गया, तो उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त अधिनियम का निर्माण जो है 1975 में किया गया, ध्यान रखना आप लोग। प्रश्न आता है कि लोकायुक्त अपना रिपोर्ट किसे देता है, तो राज्यों में जो लोकायुक्त होता है इसको यह अपना रिपोर्ट जो है राज्यपाल को देता है, राज्यपाल को देता है, ध्यान रखना। प्रश्न आ जाए क्वेश्चन नंबर 10, भारत में लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम कब बनाया गया, तो लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम जो है ठीक है 2013 में बनाया गया, ध्यान रखना आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 2013 में बनाया गया। प्रश्न आ जाए कि वर्तमान समय में यूपी का लोकायुक्त कौन है, तो आप बताएंगे जो है वीरेंद्र सिंह है। कौन है? वीरेंद्र सिंह है। एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि वर्तमान में यूपी के लोकायुक्त कौन है। प्रश्न आ जाए क्वेश्चन नंबर 12, लोकायुक्त यूपी का लोकायुक्त जो यूपी का होता है उसका कार्यकाल कितना होता है, तो यूपी के लोकायुक्त का कार्यकाल पहले 6 वर्ष था, लेकिन 2012 में देखेंगे इसका कार्यकाल जो है 8 वर्ष कर दिया गया। कई एग्जाम में पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और पुलिस में तो प्रश्न पक्का पूछ सकता है कि लोकायुक्त यूपी में लोकायुक्त का कार्यकाल कितना होता है, तो आप बताएंगे वो 8 वर्ष होता है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखेंगे जो है लोकायुक्त की नियुक्ति कौन करता है, राज्य में लोकायुक्त की नियुक्ति जो है आप कह सकते हैं राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, राज्यपाल के द्वारा। लेकिन ध्यान रखना जो है 2013 में लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम बनाया गया, तो उसमें कहा गया कि राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति जो है मुख्यमंत्री एक कमेटी बनाई जाएगी, उस कमेटी में मुख्यमंत्री होंगे, विधानसभा का अध्यक्ष होगा, विधानसभा के विपक्ष पार्टी का नेता होगा और हाई कोर्ट का जो है मुख्य न्यायाधीश होगा। राज्यपाल के द्वारा एक विधि विशेषज्ञ के रूप में नियुक्त किया जाएगा। इनके सिफारिश पे जो है राज्यपाल जो है ठीक है लोकायुक्त की नियुक्ति जो है राज्य में करेगा, ध्यान रखना। अब नहीं रहेगा, ये, ये समिति का नाम नहीं दिया रहा तो राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किया जाता है, लिख सकते हैं, बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। विश्व में सर्वप्रथम लोकपाल संस्था का गठन कब किया गया, तो आप बताएंगे 1809 में जो है स्वीडन में जो है सबसे पहले लोकायुक्त संस्था का गठन किया गया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है। विश्व में सबसे पहले भ्रष्टाचार और राजनीति और भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए लोकपाल संस्था का निर्माण किस देश में किया गया, स्वीडन में किया गया, और किस सन में किया गया, तो 1809 में किया गया। प्रश्न आता है कि भारत, भारत में किस सन में लोकायुक्त लोकपाल की मांग की गई, भारत में किस सन में लोकपाल की मांग की गई, तो देखेंगे आप लोग जो है सबसे पहले 1956 में, 1956 में जो है, 1956 में जो है, उन्नीस सौ छप्पन, सॉरी, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन में लक्ष्मीमल सिंघवी के द्वारा जो है भारत में सबसे पहले जो है लोकपाल संस्था की मांग किया गया। ये देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा जो है यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। हाँ प्यारे बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग।
प्यारे बच्चों, अब थोड़ा सा लोकपाल लोकायुक्त विधेयक 2013 है, उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से जरूर प्रश्न बनेगा। तो देखेंगे जो है लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम जो है 2013 बनाया गया, उसमें क्या प्रावधान किया गया उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर ले, क्योंकि जो है भ्रष्टाचार का जो मामला जो है हमेशा चर्चा का विषय बना हुआ है और कहीं से भी भ्रष्टाचार से संबंधित जो है प्रश्न जरूर पूछ सकता है। इसे में देखेंगे बहुत से ऐसे जो है भगोड़े हैं, जैसे विजय माल्या है, नीरव मोदी हैं, ये सब बैंकों का पैसा ले लेकर भगे हुए हैं। और भ्रष्टाचार पर सरकार जो है आ, सरकार जो है भ्रष्टाचार से संबंधित जो है आ, बहुत से संगठन एक अधिनियम भी बना दिया है कि अब जो कोई पैसा लेकर भगता है उसको भगोड़ा घोषित कर दिया जाएगा, उसकी संपत्ति जो है जब्त कर दी जाएगी। तो लोकपाल लोकायुक्त हमेशा चर्चा का विषय बना बना रहता है और यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है एग्जाम में। तो थोड़ा सा लोकपाल लोकायुक्त विधेयक 2013 है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लिया जाए। देखेंगे लोकपाल लोकायुक्त विधेयक 2013 जो है 18 दिसंबर 2013 को जो है यह अधिनियम जो है केंद्र सरकार के द्वारा डॉक्टर मनमोहन सिंह के सरकार के द्वारा जो है इसको पारित कर दिया गया। तो इस तरह ध्यान रखना, प्रश्न आ जाए कि लोकपाल लोकायुक्त विधेयक जो है किस सरकार के द्वारा पारित किया गया, तो कांग्रेस सरकार के द्वारा पारित किया गया। उस समय देश का प्रधानमंत्री कौन थे, तो आप बताएंगे डॉक्टर मनमोहन सिंह थे। और कब पारित किया गया लोकपाल लोकपाल लोकायुक्त विधेयक, तब बताएंगे अठारह दिसंबर 2013 को जो है यह अधिनियम जो है केंद्र सरकार के द्वारा जो है संसद में पारित कर दिया गया। फिर प्रश्न आएगा विधेयक संख्या संख्या क्या था, तो 2011 और 134 सी जो है इसका नामकरण किया गया था। लोकपाल में सदस्य संख्या कितनी होती है, प्रश्न ध्यान रखना। 2013 में जो लोकपाल बनाया गया अधिनियम, उसमें कहा गया कि एक अध्यक्ष होगा, लोकपाल होगा और इनके सहयोगी के रूप में 8 सदस्य होंगे। तो टोटल जो है लोकपाल में जो है 9 लोग होंगे। कितने लोग होंगे, 9 व्यक्ति। याद रखना आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जिसमें 9 लोग जो होंगे लोकपाल में जो 9 लोग होंगे, एक अध्यक्ष और 8 सदस्य होंगे, उसमें जो है 50% याद रखना आप लोग न्यायिक पृष्ठभूमि से होंगे, मतलब न्यायिक कार्य न्यायिक कार्य करने वाले जो है न्यायाधीश हो सकते हैं या न्याय से जुड़े हुए लोगों की नियुक्ति 50% किया जाएगा। और इसमें ध्यान रखना जो है, और इस लोकपाल में जो है 50% जो है एससी, एसटी, ओबीसी, महिलाएं तथा अल्पसंख्यक वर्ग की नियुक्ति किया जाएगा। तो 50% जो है एससी, एसटी, ओबीसी और महिलाएं अल्पसंख्यकों से संबंधित सीटें रिजर्व है और 50% लोग इसमें जो है न्यायिक पद से जुड़े होंगे। ये ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आ सकता है। धारा चार वन के तहत जो है लोकपाल सदस्यों की नियुक्ति की चयन समिति द्वारा किया जाएगा, जिसमें 5 सदस्य होंगे। तो इस इस अधिनियम में कहा गया है कि जो लोकपाल की नियुक्ति किया जाएगा, नियुक्ति करने से पहले जो है लोकपाल की नियुक्ति या सदस्यों की नियुक्ति करने से पहले एक चयन कमेटी बनाई जाएगी और उस चयन कमेटी में जो है एक प्रधान प्रधानमंत्री होंगे, वो अध्यक्ष होंगे। उसके बाद देखेंगे लोकसभा का जो है अध्यक्ष होगा और लोकसभा में विपक्ष पार्टी का जो है नेता होगा, विपक्ष पार्टी का जो है विपक्ष पार्टी का अध्यक्ष होगा, विपक्ष पार्टी का नेता होगा और अध्यक्ष लोकसभा में विपक्ष पार्टी के नेता या अध्यक्ष कह सकते हैं। और उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होगा या और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसी नियुक्त न्यायाधीश को न्यायाधीश को नियुक्त किया जाएगा। और देखेंगे इनमें से शुरू के चार लोगों के द्वारा जो है एक विधि विशेषज्ञ का नाम सजेस्ट किया जाएगा और राष्ट्रपति उसको क्या करेगा, नियुक्त करेगा। तो इस तरह देखेंगे पांच लोगों की सिफारिश पे भारत का राष्ट्रपति जो है लोकपाल और अन्य सदस्यों की नियुक्ति करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। प्रश्न आता है कि लोकपाल के दायरे में, लोकपाल की जांच के दायरे में कौन कौन से लोग आएंगे। तो लोकपाल की जांच के दायरे में ध्यान रखना आप लोग, लोकपाल की जांच के दायरे में जो है प्रधानमंत्री आएंगे। प्रधानमंत्री को आंशिक रूप से लिया गया है, पूरे कार्यों को नहीं शामिल किया गया। आंशिक रूप से प्रधानमंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, सांसद है और देखेंगे केंद्र सरकार के जितने भी group A, group B, group C बड़े अधिकारी हैं उनको भी जांच के दायरे में लाया गया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जिला न्यायालय के न्यायाधीशों को जो है लोकपाल के दायरे से बाहर कर दिया गया है। प्रधानमंत्री की अधिकतर शक्तियों को जो है लोकपाल के दायरे से बाहर कर दिया गया है। तो इस तरह देखेंगे आप लोग जो है लोकपाल जो है इनकी जांच कर सकता है। भ्रष्टाचार में यदि ये लोग लिप्त हैं तो इनकी जांच करके इन पर एक्शन लिया जा सकता है। देखेंगे अन्ना हजारे की मांग था कि भारत में जो है लोकपाल जो बनाया जाएगा उसमें जो है सभी अधिकारी कर्मचारियों को शामिल किया जाए, केंद्र में लोकपाल बनाया जाए, राज्यों में लोकायुक्त का गठन किया जाए और भारत में सिटीजन चार्टर को लागू किया जाए, सिटीजन चार्टर। तो इस तरह देखेंगे जो है और कुछ इसमें और प्रावधान किया गया है जो उसको पढ़ लिया जाए। लोकपाल को कुछ मामलों में दीवानी अदालत के अधिकार दिए दिए जाएंगे। तो इस अधिनियम में कहा गया है कि लोकपाल को कुछ दीवानी अदालत का अधिकार भी होगा। उसके बाद इसके जांच के लिए विशेष न्यायालय की स्थापना, जो भ्रष्टाचार में जो लिप्त होंगे उनकी जांच पड़ताल के लिए, उनके मामलों को सुनने के लिए विशेष न्यायालय की स्थापना भी किया जा सकता है। लेकिन ये ध्यान रखना, लोकपाल में जो है भ्रष्ट सात सात वर्ष पहले का कोई भ्रष्टाचार से संबंधित मामला है वह लोकपाल के दायरे में नहीं आएगा। तो ध्यान रखना जो है लोकपाल भ्रष्टाचार के सात वर्ष से अधिक पुराने मामलों की जाँच नहीं करेगा और ईमानदार और कर्म ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ कर्मचारियों को पर्याप्त सुरक्षा दिया जाएगा। तो लोकपाल के सहयोगी के लिए जो भी अधिकारी कर्मचारी जो है जांच पड़ताल में सहयोग करेंगे, जो ईमानदार हैं, कर्तव्यनिष्ठ हैं, उनको जो है सुरक्षा सरकार के द्वारा प्रदान किया जाएगा। और ये ध्यान रखना जो है विधेयक में भ्रष्टाचार के जरिए अर्जित जो भ्रष्टाचार में जितने भी संपत्ति अर्जित करेंगे, अवैध रूप से जो है पैसा जो कमाए रहेंगे, उनको जो है कुर्की कर दिया जाएगा, उनकी संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। और यदि भ्रष्टाचार से कोई व्यक्ति जो है लोकपाल को जो है गलत सूचनाएं देता है, गलत जो है सूचनाएं देता है, किसी व्यक्ति के बारे में भ्रष्टाचार के बारे में जो गलत सूचनाएं देगा, तो इस अधिनियम के द्वारा जो है उस व्यक्ति को जो भ्रष्टाचार से संबंधित गलत सूचनाएं देता है और जांच पड़ताल करने के बाद यदि वो व्यक्ति भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं है, वो सूचनाएं गलत पाई जाती है, तो उस व्यक्ति को एक वर्ष का सजा होगा और प्लस एक लाख रुपए जुर्माना लगाया जाएगा। तो इस तरह देखेंगे जो है लोकपाल लोकायुक्त लोकायुक्त विधेयक 2013 में ये बातें लिखी गई। सेम इसी तरह कहा गया, इस अधिनियम में कहा गया है कि 2013 के लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम में कहा गया कि एक वर्ष के अंदर एक वर्ष के अंदर जो है राज्यों में लोकायुक्त का जो है लोकायुक्त की नियुक्ति किया जाएगा। राज्यों में सभी राज्य जो है लोकायुक्त की नियुक्ति जो है एक साल के अंदर कर लेंगे। सेम इसी तरह प्रावधान राज्यों में किया गया है। राज्यों में भी देखेंगे जो है लोकायुक्त की नियुक्ति जो है एक जो है कमेटी बनाई जाती है पांच लोगों के, उसमें मुख्यमंत्री होते हैं, विधानसभा का अध्यक्ष होता है, जहाँ विधानसभा में विपक्ष पार्टी का नेता होता है, उसके बाद हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होता है और एक विधि विशेषज्ञ होते हैं। पांच लोगों की सिफारिश पर राज्यों में जो है राज्यपाल जो है लोकायुक्त की नियुक्ति करता है। केंद्र में जो है इन पांच कमेटी के सिफारिश पर राष्ट्रपति लोकपाल की नियुक्ति करता है और राज्यों में लोकपाल की लोकायुक्त की नियुक्ति जो है राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। और राज्यों में यदि अधिकारी कर्मचारी राज्यों में जो भ्रष्टाचार होता है उसकी जांच जो है लोकायुक्त करेगा। लोकायुक्त के दायरे में कौन कौन से राज्यों में लोग आएंगे? मुख्यमंत्री आएंगे और उसके बाद कैबिनेट मंत्री आएंगे, सभी विधायक आएंगे और राज्य के अंतर्गत जितने बड़े अधिकारी कर्मचारी हैं वह भ्रष्टाचार में लिप्त हैं तो लोकायुक्त उनकी जाँच कर सकता है और यदि भ्रष्टाचार में लिप्त पाए जाते हैं तो लोकायुक्त अधिनियम के तहत जो है उनको दंडित किया जाएगा। तो इस तरह देखेंगे केंद्र और राज्यों में भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए जो है लोकायुक्त लोकायुक्त विधेयक 2013 बनाया गया है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और आप लोग को जो है यह लेक्चर कैसा लगा लोकपाल लोकायुक्त, अब इससे ज़्यादा आप लोग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट इसको बता दिया हूँ। और आप लोग का यह वीडियो कैसा लगा लोकपाल लोकायुक्त से संबंधित, और आप लोग जो है ज़रूर कमेंट करिएगा। बाय, नमस्कार।